हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक आर्टिकल राइटिंग, जिसका नाम है GENERATION GAP. GENERATION GAP क्या होता है, पहले तो इसका प्रीव्यू समझ लें हम। जो बुज़ुर्गों और युवाओं के बीच में उनके विचारों को लेके, ठीक है, जो मतभेद होता है, क्योंकि जो उनकी सोच होती है वो अलग होती है, युवाओं की सोच होती है वो अलग होती है। बड़े लोग बुज़ुर्गों की सोच अलग होती है, युवाओं की सोच अलग होती है, और इसकी भरपाई करने के लिए दोनों के बीच में एक मतभेद पैदा होता है, अंतर पैदा होता है, जिससे दोनों में खटास पैदा हो सकती है, संबंधों में मतभेद आ सकते हैं। तो युवाओं को और बुज़ुर्गों को जोड़ने के लिए क्या किया जाए, इसके लिए बहुत सारी समस्याएँ पैदा होती हैं, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, चलिए डिस्कस करते हैं इसके बारे में। GENERATION GAP इंट्रोडक्शन दिया है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में आता है, पूछा जाता है। Generation gap is a term, generation gap एक टर्म है, which is given to the gap between two generations, जो दो पीढ़ियों के बीच में दिया जाता है। ये गैप किसके बीच में होता है? दो पीढ़ियों के बीच में। The younger generation, younger generation के बीच में हो सकता है, एंड द एल्डर जनरेशन और एल्डर जनरेशन, किन किन के बीच होता है? यंगर जनरेशन और एल्डर जनरेशन के बीच में। Specially between children and their parents, विशेष करके हम बात करें बच्चों और उनके माता पिताओं के बीच में। Everything is affected with the change of time, हर चीज़ प्रभावित होती है समय के साथ, एज के साथ, एंड द कल्चर, मैनर, संस्कृति के साथ साथ, मैनर, आचरण के साथ साथ, मोरलिटी, नैतिकता, एटसेट्रा, और भी चीज़ें हैं। इट इज़ फैक्ट दैट, ये फैक्ट है, दिस डिफरेंस अफेक्ट्स एवरीवन, और ये जो अंतर होता है दोनों के बीच में, ठीक है, माता पिता के बीच में, बच्चों के बीच में, इन चीज़ों को लेकर जो अंतर होता है, समय बदल रहा होता है, time, age, culture, manner, morality, ठीक है, ये प्रभावित करता है हर किसी को। कॉन्टेक्स्ट में क्या दिया है? Generation gap is an everlasting social phenomena. जो GENERATION GAP है इज एन एवरलास्टिंग, कभी अंत तक चलने वाला, ठीक है, एवरलास्टिंग, हमेशा हमेशा के लिए चलने वाला क्या है? एक सोशल फिनोमेना है, सामाजिक फिनोमेना है। Every generation lives at a certain time, हर पीढ़ी रहती है एट अ सर्टेन टाइम, एक निश्चित समय पर, अंडर सर्टेन कंडीशंस, निश्चित दशाओं में, निश्चित कंडीशन के साथ रहती है वो। So different generations have their own system of values, इसलिए अलग-अलग पीढ़ियों का अलग-अलग वैल्यूज़ होते हैं, अलग-अलग व्यूज़ होते हैं, विचार होते हैं, ठीक है। And every side wants to uphold the principles they believe in, और हर किसी के साइड, चाहे बात करें हम यंगर जनरेशन की, चाहे बात करें हम एल्डर जनरेशन की, want to uphold the principles they believe in, वो उन्हीं सिद्धांतों को बनाए रखना चाहते हैं जिनमें वो विश्वास करते हैं। This problem has remained unresolved, और ये समस्या हमेशा कैसी बनी रहती है? अनसुलझी हुई बनी रहती है थ्रू आउट द एजेस, युगों युगों तक।
Generation gap is the difference in attitude. Generation gap क्या है? एक अंतर है इन एटीट्यूड, एटीट्यूड में, और लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग या समझदारी की कमी कह सकते हैं हम, between younger and older generations, younger generation और ओल्डर जनरेशन के बीच में। Today everybody likes to live and behave in his own way. आज हर कोई अपने तरीके से रहना चाहता है, अपने तरीके से व्यवहार रखना चाहता है वो। This attitude has enlarge the generation gap. और जो यही एटीट्यूड है लोगों का कि मैं जैसे रहता हूँ, मैंने जैसे जीवन जिया है, मैं ये चाहता हूँ कि मेरे बच्चे भी वैसा ही जीवन जिएं, ठीक है। लेकिन वो जब उन्होंने जीवन जिया था, ठीक है, तो उनकी एज कुछ और थी, उस समय परिस्थितियाँ कुछ और थी। जो बच्चे आज जी रहे हैं, ठीक है, ये जनरेशन अलग है, इनके सामने परिस्थितियाँ कुछ और हैं, तो इनके तौर तरीके अलग होंगे। तो इस चीज़ को हमें एल्डर लोगों को समझना होगा, ठीक है, नहीं तो ये गैप कैसा रहेगा, बना रहेगा। Which is becoming wider and wider day by day. जो ये गैप है जनरेशन का यंगर और एल्डर के बीच में दिन पर दिन कैसा होता जा रहा है, गहरा होता जा रहा है, जो कि ठीक नहीं है। सिग्निफिकेंस देखिए, महत्वपूर्णता क्या है। It is now disrupting the family life. ये क्या कर रही है, फैमिली लाइफ को पूरी तरीके से बाधित कर रही है। The elder look after the children, जो बड़े लोग हैं वो बच्चों की देखभाल करते हैं। Make all sorts of sacrifices, सभी प्रकार के वो त्याग करते हैं। टू ब्रिंग देम अप, उनका पालन पोषण करने के लिए। पेरेंट्स वांट, माता पिता चाहते हैं children to follow their instructions, के बच्चे उनके इंस्ट्रक्शन का पालन करें, उनके निर्देशों का पालन करें। एज दे बिलीव, क्योंकि वो ये विश्वास करते हैं, it is for the benefit of the children, क्योंकि उनका ये विश्वास होता है कि इसमें बच्चों का बेनिफिट है। And would do them good, और ऐसा करके उनके लिए अच्छा होगा। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, children face immense pressure of exam, बच्चे क्या करते हैं, बहुत बड़ा प्रेशर फील करते हैं एग्जाम का। कट थ्रोट कॉम्पिटिशन, इस गला काट प्रतियोगिता में। एंड थिंक दैट, और वो सोचते हैं कि parents know nothing about the demands of this fast paced world, कि उनके जो माता पिता है, जो तेज़ी से दुनिया चल रही है, ठीक है, उनकी डिमांड के बारे में ये कुछ नहीं जानते हैं। उनके दिमाग में ये विचार होते हैं कि माता पिता हमारे कुछ नहीं जानते हैं कि दुनिया कितनी तेज़ी से चल रही है। इन द एंड, अंत में, डिस्पाइट लव एंड अफेक्शंस, ठीक है, वो प्रेम और लगाव के बावजूद भी, फॉर ईच अदर, एक दूसरे के लिए, both are drained of energy, दोनों की एनर्जी क्या जाती है, बिल्कुल वेस्ट चली जाती है। And are unable to understand the other, और वो एक दूसरे को कभी समझ ही नहीं पाते हैं। कंक्लूजन क्या है? अनलाइक वेस्ट, जैसे कि वेस्ट की बात करें, इन इंडिया, इंडिया में this problem is yet in the initial stage, ये जो समस्या है इनिशियल स्टेज पर है। But the gap has appeared, लेकिन जो गैप है वो नज़र आता है, दिखाई दिया है। And it is going to grow bigger day by day, और जो अंतर है दिन पर दिन कैसा होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है।
If you want happiness for a lifetime, help the next generation, says a Chinese proverb. एक चाइनीज प्रोवर्ब है कि if you want happiness for a lifetime, अगर आप ज़िंदगी भर खुशियाँ चाहते हैं, हेल्प द नेक्स्ट जनरेशन, तो जो अगली पीढ़ी आ रही है उसकी मदद करें, उनकी प्रॉब्लम को समझें कि उनकी क्या समस्याएँ हैं, किन समस्याओं से वो जूझ रहे हैं, क्योंकि ये जनरेशन है, इनके सामने कंडीशंस कुछ और हैं। जब उन्होंने जीवन जिया होगा, जो आज एल्डर हो चुके हैं, उनके सामने कंडीशंस कुछ और होंगी, तो उनकी समस्याओं को समझें वो। So it is not only the responsibility of the younger generation, तो ये जिम्मेदारी केवल युवा पीढ़ी की ही नहीं है, but also of the elder, elder की भी है, to fill this gap with their love, कि वो इस गैप को भरें प्रेम से, अफेक्शन से, ट्रस्ट और विश्वास से। द प्रॉब्लम, समस्या, इनफैक्ट वास्तव में हैज़ ग्रोन, बढ़ गई है, इंटेंसिफाइड और बढ़ा दी गई है, due to the rise in the complexities of modern life, जो हमारी मॉडर्न लाइफ है उनकी जटिलताओं ने, कि मॉडर्न लाइफ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है। तो इस चीज़ का ध्यान भी रखेंगे, ठीक है। GENERATION GAP को कैसे फिनिश किया जाए इस चीज़ के बारे में हमने जाना, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। इसी तरीके से हम और भी टॉपिक डिस्कस करेंगे। Thank you very much.